Hello everyone and welcome my YouTube channel Narendra classes. आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे हाल ही में ASC centre south to ATC various post offline form के लिए एक वैकेंसी नोटिस जारी किया गया है, यानी भारतीय नौसेना के लिए एक वैकेंसी नोटिस जारी किया गया है। यदि आप सभी एप्लीकेबल या अवेलेबल हैं तो आप सभी ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे इम्पॉर्टेंट डेट्स के बारे में, एज लिमिट आप सभी की क्या होगी और इसके लिए वैकेंसी डिटेल्स जानेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानेंगे। और ये जो आपकी वैकेंसी रहने वाली ये ग्रुप सी की पोस्ट होगी, यानी बहुत ही शानदार पोस्ट आप सभी की रहने वाली है। और इस वीडियो में ये भी जानेंगे इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और सिलेबस क्या रहने वाला है। और साथ ही साथ आप सभी को इस वीडियो का जो ऑफलाइन आवेदन करना है उसकी इंपॉर्टेंट लिंक मैं आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। आप सभी वहां से जा कर के ऑफलाइन आवेदन जो करना है उस फॉर्म को आ, मतलब निकाल सकते हैं उस लिंक पे क्लिक करने के बाद। ओके, सो स्टार्ट करते हैं हम सभी इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में सबसे पहले जानेंगे। तो स्टार्ट डेट है आप सभी की बारह छः दो हज़ार इक्कीस और लास्ट डेट है एप्लीकेशन की, तो ये है आप सभी की ये ग्यारह सात दो हज़ार इक्कीस। मैं आप सभी को बता दूं जो मैं लिंक दूंगा उससे आपको क्या करना है, ऑनलाइन आवेदन कर देना है। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद आपको करना क्या है, जो एक प्रति प्राप्त होगी उसको साथ में लेकर और जितने भी सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होंगे उन सभी को एक साथ में लेकर के क्या करना है, आपको ऑफलाइन आवेदन करना है। तो चलिए हम जान लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो ये ग्यारह सात दो हज़ार इक्कीस से काउंट होने वाला है। मिनिमम एज की बात करें तो अट्ठारह साल है और मैक्सिमम एज आपकी पच्चीस साल रहने वाली है। एज रिलैक्सेशन तो ये अप्लीकेबल एज़ पर रूल्स है, यानी एज रिलैक्सेशन जो आप सभी का होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। एज रिलैक्सेशन आपका होगा ओबीसी के लिए आपका थ्री इयर्स का रहने वाला है। और बात करें एससी एसटी के लिए तो इसके लिए आपका फाइव ईयर का रहने वाला है एज रिलैक्सेशन। चलिए अब बात कर लेते हैं ASC centre south to ATC vacancy details के बारे में। तो पोस्ट नेम के बारे में जानेंगे। सिविलियन मोटर ड्राइवर की जो नंबर ऑफ पोस्ट हैं आपकी फोर्टी टू है, कुक की आपकी हैं फिफ्टीन और क्लीनर की बात करें तो ये हैं फोर्टीन। अगर हम बात करते हैं सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर की तो ये हैं आपकी थ्री। अगर हम टोटल नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो ये हंड्रेड रहने वाली हैं। बात कर लेते हैं ASC centre south to eight C eligibility की। अगर हम बात करें सिविलियन मोटर ड्राइवर की तो इसकी एलिजिबिलिटी जो होगी वो होगी कक्षा दस पास आउट होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से। साथ ही साथ आपके पास एच एम बी यानी हैवी मोटर व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और साथ ही साथ दो साल का आपके पास ड्राइविंग मोटर व्हीकल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। बात कर लेते हैं कुक की, तो कुक के लिए आपको हाई स्कूल पास होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विद्यालय से और साथ ही साथ आपको मतलब भारतीय भाषा का और कुकिंग का आपको मतलब कुकिंग प्रोफिशिएंसी इन ट्रेड, यानी कुक से आईटीआई ट्रेड भी होता है, आप शायद उससे आईटीआई भी किए रहें या तो आपके पास प्रोफेशनल सर्टिफिकेट होना चाहिए वो कुक के लिए। बात कर लेते हैं क्लीनर के लिए, तो क्लीनर के लिए जो आपकी एलिजिबिलिटी होगी ये केवल कक्षा दस पास आउट होना चाहिए। तो ये क्लीनर से ये आपका मतलब प्रोफिशिएंसी इन ट्रेड लिखा हुआ है, यानी क्लीनर से आप आईटीआई किए हों तब आपके लिए ज़्यादा बेटर है, या आपका क्लीनर से जो है वो क्या है एक प्रोफेशनल आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आप सभी अप्लीकेबल हैं ऑफलाइन आवेदन करने के लिए। बात कर लेते हैं सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर की, तो इसके लिए आपको कक्षा दस पास आउट होना चाहिए और साथ ही साथ आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए इन कैटरिंग, यानी कैटरिंग से डिप्लोमा भी आप सभी का होना चाहिए। ये किसके लिए? ये सिविलियन कैटरिंग इंस्ट्रक्टर के लिए। अब बात कर लेते हैं A S C south group C selection process की, तो ये सिलेक्शन प्रोसेस जो आप सभी का होने वाला है ये रिटन टेस्ट और आप सभी का स्किल टेस्ट होगा, जो जिसका मतलब ट्रेड है उसी के अनुसार होगा। फिजिकल होगा, प्रैक्टिकल होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा। ये इसमें लिखा हुआ है वेयर एवर नेसेसरी, यानी आ, अगर आपका आपके वैकेंसी में आवश्यक है तभी टाइपिंग टेस्ट होगा। ओके, अब बात कर लेते हैं the question paper of written test will be, ये जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में होगा। अगर हम बात करते हैं एग्ज़ाम ड्यूरेशन की, यानी समय अवधि आपकी दो घंटे की रहने वाली है। अब बात कर लेते हैं जो आपका मतलब सिलेबस रहने वाला है, इसमें आपका जनरल इंटेलिजेंस होगा, जनरल अवेयरनेस होगा, जनरल इंग्लिश और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड होगा। ये सारे आपके 25 क्वेश्चंस रहें। अगर हम जनरल इंटेलिजेंस की बात करें यानी रीजनिंग की, तो ये 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस आपका 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स का और आपका general English 50 question 50 mark का रहने वाला है। और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की बात करें यानी मैथमेटिक्स आपका 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स का होगा। टोटल आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन 150 होंगे और 150 मार्क्स के रहने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं हम सभी ASC centre south group C exam syllabus की। सिलेबस जो आपका इंटेलिजेंस और रीजनिंग का है, इसमें आप सभी का पूरा मतलब कक्षा दस बेस से रहने वाला है। ओके, उससे आगे का नहीं रहेगा। हम वन बाई वन सभी के बारे में जान लेते हैं। जनरल अवेयरनेस में आपका क्या क्या होगा, ये भी कक्षा दस बेस से रहने वाला है। जैसे आपका जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग रहा है, इसमें आप सभी का क्या होगा आप देख लेते हैं। इसको हम टॉपिक वाइज देख लेते हैं। तो टॉपिक वाइज आपका एनालॉजीज है, सिमिलरिटीज़ है, डिफरेंसेस है, स्पेस विजुअलाइजेशन है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, एनालिसिस है, जजमेंट है, डिसीजन मेकिंग है, विजुअल मेमोरी है, और आपका है डिस्क्रिमिनेशन है, ऑब्जर्वेशन है, रिलेशनशिप है, कॉन्सेप्ट्स है, फिगर क्लासिफिकेशन है, और अरिथमेटिकल नंबर सीरीज़ है, नॉन वर्बल सीरीज़ है। तो ये आपका जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का रहेगा। टॉपिक वाइज सिलेबस बात करें अगर हम जनरल अवेयरनेस की तो ये भी आपका टेंथ बेस रहेगा, इससे मैक्स नहीं रहने वाला है। बात करें अगर हम टॉपिक वाइज की तो टॉपिक वाइज आप सभी देखेंगे इसमें दिया हुआ है, ये आपका है नेबर कंट्रीज़ यानी पड़ोसी देश भारत के, और साथ ही साथ ये मतलब खेल के बारे में, हिस्ट्री आपका होना चाहिए, culture, geography, economic sense, general polity including Indian constitution and scientific research ETC, ये आप सभी का रहने वाला है जनरल अवेयरनेस का। बात कर लेते हैं इंग्लिश लैंग्वेज का, तो इंग्लिश लैंग्वेज का आपका क्या होगा, इसमें आप सभी का ये भी आपका टेंथ क्वेश्चन मतलब टेंथ बेस्ड रहने वाला है। बात करें कौन कौन सा होगा टॉपिक वाइज, तो ये आपका वोकैब रहने वाला है, ग्रामर होगा, सेंटेंस स्ट्रक्चर होगा, synonyms, antonyms and its correct usage ETC, his या her writing ability would be tested. Okay, अब बात कर लेते हैं न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की, यानी आपका सभी का जो मैथमेटिक्स होगा उसमें क्या क्या आएगा, तो ये भी आपका हाई स्कूल बेसिस रहने वाला है। इसमें हम बात करें टॉपिक वाइज की तो आप सभी का होगा नंबर सिस्टम, और क्या होगा कंप्यूटेशन ऑफ होल नंबर्स, और डेसिमल्स होगा, फ्रैक्शन होगा, relationship between numbers, fundamental arithmetic operation, percentage होगा, रेशियो एंड प्रपोर्शन होगा, एवरेज होगा, इंटरेस्ट होगा, प्रॉफिट एंड लॉस होगा, discount, use of table and graphs, mensuration, time and distance, ratio and time, time and work, ये सभी रहने वाला है। तो ये वीडियो आप सभी को इस वीडियो से लेकर कोई भी डाउट है तो आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसमें मैंने जैसे आप सभी को बताया सबसे पहले ऑनलाइन आवेदन करना है। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद आप सभी को करना क्या है, जो रिसिप्ट प्राप्त होगी और जो जो आपका डॉक्यूमेंट लगेगा, यानी आपका हाई स्कूल बेस से ही है, हाई स्कूल का आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए और आपका आधार कार्ड होगा, और साथ ही साथ आप अगर आपका क्या होगा, आधार कार्ड होगा, और यदि मतलब कास्ट सर्टिफिकेट है तो कास्ट सर्टिफिकेट लगा दीजिए, नहीं आपको जनरल में फाइट करना होगा। अब बात कर लेते हैं जो ई डब्ल्यू एस वाले हैं वो ई डब्ल्यू एस का भी लगा सकते हैं और पी एच वाले पी एच का लगा सकते हैं। इससे आपको क्या होगा, थोड़ा सा फ़ायदा रहने वाला है। मैं आपको इसकी मतलब लिंक जो है ऑनलाइन आवेदन की वो भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, और साथ ही साथ जो आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना है उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। हो सकता है मैं नेक्स्ट वीडियो आप सभी के लिए लेके आऊँ ऑफलाइन आवेदन कैसे करें। Okay, thank you for watching me, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।